मारुति की इस न्यू आने वाली एसयूवी का मार्केट में इतना तगड़ा हाइप बना हुआ है कि लोग तो अब ये तक कहने लगे हैं कि ये टाटा की पंच और Nexon को भी तगड़ा कंपटीट करने वाली है। लेकिन हमारा तो यही कहना है कि केवल लुक, फीचर्स या माइलेज के दम पर कोई भी गाड़ी किसी अन्य गाड़ी को कंपटीट नहीं कर सकती है। फिलहाल बात करें मारुति की इस ऑल न्यू आने वाली एसयूवी की, तो इसमें दो इंजन ऑप्शंस दिए गए हैं। और सबसे पहले बात करेंगे केवल turbo booster jet petrol engine की, क्योंकि नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन तो नॉर्मली बहुत सारी गाड़ियों में अवेलेबल हो जाता है और पॉसिबल है कि आपने भी 1.2 लीटर का ये इंजन बलेनो में भी चलाया होगा और उसका एक्सपीरियंस भी किया होगा कि इसके प्रोज और कॉन्स क्या हैं। लेकिन maruti suzuki fronx चलाने में रियली में कैसी होने वाली है, ये क्वेश्चन हर किसी के मन में है। बेशक लोग धुआंधार इसकी बुकिंग कर रहे हैं, क्योंकि जिनका बजट एक प्रीमियम हैचबैक खरीदने का है लेकिन चाहते हैं एसयूवी खरीदना, तो बेशक उनके लिए fronx एक अच्छी चॉइस हो सकती है, क्योंकि ये गाड़ी बलेनो यानी कि प्रीमियम हैचबैक और ब्रेजा यानी सब फोर मीटर एसयूवी के बीच में प्लेस की गई है। कीमत भी दोनों के बीच में ही होने वाली है, यानी कि ब्रेजा से कम होगी तो बलेनो से ज़्यादा होगी। एक तरफ टाटा पंच वाले सेगमेंट में ये सेंधमारी करेगी, तो दूसरी तरफ टाटा Nexon वाले सेगमेंट यानी कि सब फोर मीटर एसयूवी पर भी असर डालने वाली है। पर कितना इसका इफेक्ट होने वाला है ये मार्केट में आने के बाद ही इस क्वेश्चन का आंसर मिल पाएगा। लेकिन आप इसे परचेज करें, क्यों ना इससे पहले ही इसका एक फुल कंपेयर कर लिया जाए, ताकि आप अपने लिए एक बेस्ट गाड़ी सेलेक्ट कर पाएं सेम सेगमेंट में। फर्स्ट ऑफ ऑल fronx के अंदर दो इंजन ऑप्शंस हैं। फर्स्ट है 1 litre turbo booster jet petrol engine, second है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन, जो कि सेम टू सेम आपको बलेनो के अंदर मिलता है। 1 लीटर वाला जो टर्बो ऑप्शंस है ये वही है जो बलेनो आरएस में भी आता था, और लेकिन B S six phase two के कारण जिसे बंद किया गया। और दोस्तों 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर और 5 स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स के साथ इसे लाया गया है। इसके फीचर्स और डिजाइन की इंफॉर्मेशन हम आपको यहाँ पर अपडेट कर देते हैं। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ 1 litre turbo booster jet petrol engine naturally काफ़ी बढ़िया परफॉर्म करता है। इंजन रिस्पॉन्स ज़्यादा है, काफ़ी रिफाइन है, आवाज़ आपको इसमें फील नहीं होती है कैबिन में।
और इंजन स्टार्ट होने पर बेशक हल्की सी वाइब्रेशन महसूस होगी, लेकिन ड्राइव करते समय वो भी गायब हो जाती है। पावर ठीक ठाक है। हालांकि हुंडई वेन्यू और किया सोनेट में जो वन लीटर टर्बो पेट्रोल आता है उससे इसकी पावर कम है, लेकिन ब्रेजा के 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन जितनी पावर आपको ये दे देता है। 100 पीएस पावर 147 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। शुरुआत में बेशक आपको ये ज़्यादा फील नहीं होगी, लेकिन जैसे ही आप 1500 आरपीएम से ऊपर जाएंगे तो आपको फील होने लगेगा। यानी अगर आप मोमेंटम में हैं, स्पीड में हैं, तो आपको वहाँ कोई परेशानी नहीं होने वाली है, अच्छी खासी पावर लगेगी और ये कार आपको चलाने में काफ़ी मज़ेदार फील करेगी। गियर शिफ्ट स्मूथ है, लेकिन थोड़ा अप शिफ्ट करने लगते हैं तो बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी के लिए अच्छा है। और आपको इसमें पेडल शिफ्टर्स भी मिल जाते हैं और आप इसे मैनुअली भी अप शिफ्ट और डाउन शिफ्ट कर सकते हैं, जिससे आपको हाईवे पर ओवरटेक करते समय टाइम कॉन्फिडेंस मिलता है। और इसका 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन फिलहाल हमने नहीं चलाया है, लेकिन उस इंजन को बलेनो में चलाया है, तो उम्मीद है कि यहाँ भी वैसा ही परफॉर्मेंस करेगा जैसा बलेनो में करता है। थोड़ा जो इम्पैक्ट रहेगा वो कार के वजन के कारण थोड़ा डिफरेंस आ सकता है। और जहाँ तक राइड क्वालिटी और हैंडलिंग की बात है वो काफ़ी अच्छी है और सस्पेंशन ट्रेवल काफ़ी अच्छा है, जिससे आप थोड़े मोटे पैचेस का केबिन में ज़्यादा पता नहीं चलता है, सस्पेंशन खुद एब्जॉर्ब कर लेता है। और बलेनो के मुकाबले ग्राउंड क्लियरेंस ज़्यादा बेटर है, हाइट बड़ी है, तो बॉडी रोल भी ज़्यादा महसूस होगा। और बात करें हैंडलिंग की तो हैंडलिंग भी ठीक ठाक है, कॉर्नर पर कॉन्फिडेंटली ड्राइव कर पाओगे, स्टीयरिंग का रिस्पॉन्स बेटर है और शहर में तो चलाने के लिहाज से आपके लिए स्टीयरिंग काफ़ी अच्छा फीडबैक देगा, लाइट वेट है, सिटी ड्राइविंग के लिए अच्छा है। हाईवे पर या ज़्यादा तेज स्पीड पर थोड़ा भारी हो सकता है, जो हैंडलिंग और परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए होता है। हालांकि स्टीयरिंग के बॉटम में ब्लैक पियानो फिनिश है, जो आपको कुछ अलग ही नजर आएगा। बाकी ऑर्गेनामिक्स, विजिबिलिटी एंड ऑल आप इसे अच्छा कह सकते हैं। और ये है पर्सनल एक्सपीरियंस जो आपके साथ यहाँ पर शेयर किया है और इस बेस पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने लिए बेस्ट ऑप्शन, चाहे वो टाटा Nexon, टाटा पंच हो या फिर ये न्यूली fronx हो, जिसे देखने के बाद या टेस्ट ड्राइव के बाद ही आप फाइनल डिसीजन कर सकते हैं। कंफर्ट, स्पेस, फीचर्स, लुक और most important point safety, in all points पर आप चेक करके अपने लिए फाइनल डिसीजन ले सकते हैं कि आपको Nexon, पंच या फिर ऑल न्यू maruti fronx को परचेज करना चाहिए। वैसे अगर आप किसी भी ब्रांड्स की गाड़ी परचेज करने जा रहे हैं और उसके बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो हमें इंस्टाग्राम पर भी लिख सकते हैं। और डेली हम आपके साथ शेयर करते हैं AUTOMOBILE वर्ल्ड्स की latest information, news, new car reviews, तो आप भी चैनल के साथ कनेक्ट हो सकते हैं।
अपने द्वारा यूज़ की जा रही गाड़ियों के बारे में अपने एक्सपीरियंस चैनल पर शेयर करके, ताकि सभी सब्सक्राइबर इसका बेनिफिट ले पाएँ। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। नमस्कार दोस्तों।